JAI HIND हमारे सभी व्यूअर्स को। आज के वीडियो में बात करेंगे अग्निवीर फॉर्म फीस की, कि अग्निवीर आर्मी, नेवी, एयरफोर्स तीनों में कितना फीस आपको पे करना पड़ेगा और क्या सब तरीके हैं आपके पास उस फीस को पे करने के। तो मेक श्योर करें आप वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें और हमारी बाकी वीडियोस को भी आप लाइक करें, कमेंट करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, सो that आप अग्निवीर भर्ती से रिलेटेड सभी अपडेट से जुड़े रहें। जो सब बच्चे अग्निवीर की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए अग्निवीर फिजिकल अकेडमी हमने ओपन कर दी है, जिसमें कि 90 डेज़ का आपका ट्रेनिंग मॉड्यूल होगा, अकोमोडेशन एंड फूड्स में आपको दिया जाएगा, ट्रेनिंग कराएंगे आपके एक्स पैरा एस एफ ऑपरेटिव और वीकली बेसिस पर होंगे आपके गेस्ट लेक्चर्स। तो जो सब बच्चे हमसे जुड़ना चाहते हैं हमें इस नंबर पर कॉल या व्हाट्सएप वो कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। अब फीस स्ट्रक्चर में जाने से पहले सबसे पहले हम आपको चार पांच बातें कुछ ऐसी बताएंगे जो कि आपको जाननी ज़रूरी हैं। ये सब मिस्टेक्स हमने पहले बच्चों को करते हुए देखी करते हुए देखा है, ठीक है। तो मेक श्योर करें आप इन मिस्टेक्स को दोबारा से ना दोहराएं, क्योंकि अल्टीमेटली इनसे क्या होता है, आपकी एप्लीकेशन कैंसिल भी हो सकती है, ठीक। सबसे पहली चीज़ आपको जो देखनी है वो है कि जो पेमेंट का ऑप्शन होता है वो एंड में आता है। आप भले ही आर्मी, नेवी, एयरफोर्स किसी का भी आप फॉर्म भर रहे हो, ठीक है, लास्ट में ऑप्शन मिलता है आपको पेमेंट भरने का। उससे पहले आपको रजिस्ट्रेशन करना होता है, रजिस्ट्रेशन के बाद आपको अपना पूरा एप्लीकेशन अच्छे से भरना होता है, ठीक है। तो कोई जल्दबाजी नहीं है, पूरा एप्लीकेशन आप अच्छे से भरिए, एक एक डिटेल को क्रॉस चेक कीजिए, ठीक है। आपको पेमेंट करने से पहले भी एक बार पूरा विंडो, आपको पूरा फॉर्म आता है कि भाई एक बार आप क्रॉस चेक कर लो अच्छे से कि कोई डिटेल गलत तो नहीं डाल दिया है, ठीक है। डिटेल को आपको एक एक चीज़, भले एजुकेशनल बैकग्राउंड हो आपका, कम्युनिकेशन डिटेल्स हो, पर्सनल डिटेल्स हो, एवरीथिंग आपको दो से तीन बार उसको क्रॉस चेक करना है और तभी पेमेंट के लिए प्रोसीड करना है। गलत इन्फॉर्मेशन को आगे पेमेंट कर दोगे तो कोई फ़ायदा नहीं, पैसा भी वेस्ट होगा, टाइम भी वेस्ट होगा और सबसे ज़्यादा एफर्ट वेस्ट होंगे आपके, ठीक। दूसरा, दूसरे में आपको क्या करना है, आपको रश नहीं करना है, ठीक है। पूरे डिटेल्स को चेक करना है, जैसे मैं आपको बताया। एक बार आपको लगता है कि भाई सारी डिटेल्स सही है, तभी आपको आगे पेमेंट के लिए प्रोसीड करना है। तीसरा पॉइंट है, आपको देखो तीन ऑप्शंस दिए जाएंगे, नेट बैंकिंग, यूपीआई या डेबिट या क्रेडिट कार्ड, ठीक है। तो मैं आपको प्रेफर करूंगा आप जाइए नेट बैंकिंग के लिए। अगर आपके पास नेट बैंकिंग का ऑप्शन नहीं है तो आप किसी साइबर कैफ़े, आपके नियर बाय जो भी साइबर कैफ़े आप वहाँ पर अप्रोच कीजिए, ठीक है, और वहाँ पे जाके आप ये फॉर्म को भरवाइए, क्योंकि जो नेट बैंकिंग है उसमें सबसे कम चांसेस हैं पेमेंट फेल होने के। बाकी पेमेंट मेथड्स में हमने देखा है कि पेमेंट कुछ कुछ में अटक जा रहा है, कुछ में डिले हो जा रहा है, ठीक है। तो उससे क्या होता है, फॉर्म तो फिर भी भर जाता है बट आगे पीछे हो जाता है, आपके दिमाग में टेंशन आ जाती है, यार पेमेंट हुआ नहीं हुआ। और अगर डिजिटली पेमेंट अटकता है तो आपको पता ही है कि पैसे आने में हफ्ता दस दिन तो लग ही जाते हैं। तो ये सब आपको दुविधाएं ना आए, उस, उसी के लिए आपको सजेस्ट कर रहे हैं कि आप नेट बैंकिंग के लिए जाइए।
ठीक है, उसके अगला रिसीप्ट लेना ना भूलिए। देखिए, पेमेंट जब आप कर देते हो तो तीनों पोर्टल्स में, आर्मी, नेवी, एयरफोर्स के तीनों पोर्टल्स में रिसिप्ट का ऑप्शन आता है, डाउनलोड रिसिप्ट का। रिसिप्ट अपने आप, अपने पास आप ज़रूर रखें। इनकेस अगर आपका पेमेंट फेल होता है या कुछ भी होता है आगे चल के, तो आपके पास एज अ प्रूफ वो रिसिप्ट होगी कि हाँ हमने पोर्टल में पेमेंट करा था। ठीक है, last but not the least, last date से पहले भर लेना बॉस। ये मैं आपको इसीलिए कह रहा हूँ क्योंकि क्या होता है, बहुत से बच्चे, बहुत से बच्चे मैंने देखे हैं जो लास्ट डेट के दिन ये फॉर्म भरते हैं। ठीक है, उस दिन इतने सारे लोग एक साथ भर रहे होते हैं फॉर्म कि जो पेमेंट गेटवेज होते हैं वो तो स्लो हो ही जाते हैं, उसके साथ साथ वेबसाइट्स भी स्लो हो जाती हैं। ठीक है, वेबसाइट्स भी एट दी एंड है तो एक सॉफ्टवेयर ही ना यार, एक बारी में लाख दो लाख लोग आ जाएंगे तो स्लो तो होगी। और जहाँ पे वेबसाइट और पेमेंट गेटवे स्लो होना स्टार्ट होते हैं वहाँ पे पेमेंट के फेल होने के चांसेस और ज़्यादा बढ़ जाते हैं, राइट। तो इसीलिए जो आपका पेमेंट वाला पार्ट है, एप्लीकेशन सबमिट करने वाला पार्ट है, आप मेक श्योर करें आप हफ्ता दस दिन पहले ही भर दें पूरा। ठीक है, लास्ट डे आने का वेट ना करें, लास्ट डे तक इसको खींचोगे तो हो सकता है कि ये आपके लिए ही बेकार हो, राइट। अब सबसे पहले अग्निवीर आर्मी में जब आपको भरना है तो उसके लिए आपको भरना होगा ढाई सौ रुपये। ठीक है, ढाई सौ रुपये आपका फ़ीस होगा किसी भी ट्रेड में भरने के लिए, भले ही वो जीडी हो, क्लरिकल हो, टेक्निकल हो या फिर ट्रेडमैन, सबको ढाई सौ रुपये भरने हैं। बात करते हैं नेवी की, तो नेवी में आपको भरने हैं साढ़े पाँच सौ रुपये। ठीक है, साढ़े पाँच सौ रुपये आपका दोनों एस एस आर या एम आर कोई भी ट्रेड आएगा उसके लिए आपको साढ़े पाँच सौ का फॉर्म भरना होगा। Last but not the least है आपका एयरफोर्स। एयरफोर्स में भी आपको साढ़े पाँच सौ का फॉर्म भरना होगा। ठीक है, हो सकता है कि आर्मी में इस बार चेंज हो जाए, आर्मी में थोड़ा सा और बढ़ा के आ जाए ये आपको जो पेमेंट करना है, बट नेवरदलेस ये बहुत छोटी चीज़ है उसके आगे जो कि आप अचीव करने वाले हो। ठीक है, तो I hope आप सबको पता चल गया होगा आपको आर्मी, नेवी, एयरफोर्स में कितना पे आउट करना है। मेक श्योर करें जो पॉइंट्स मैंने आपको स्टार्टिंग में बताए थे वो आप ज़रूर फॉलो करें। तो आज का वीडियो यहीं तक। I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया हो तो आप हमें हमारे सोशल मीडिया हैंडल जैसे Facebook और Instagram पे फॉलो कर सकते हो। तो अभी जाइए, फॉलो कीजिए और ऐसे ही प्यार देते रहिए। JAI HIND.